हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी का इस नए ब्लोग में स्वागत है और अभी मैं हूँ आजय नदी के पूल के उपर और जिस जगह पर मैं हूँ यहाँ पर दो नदियों का संगम है एक इधर से डढ़वा नदी है और यह है अजय नदी तो दोनों नदी यहाँ पर आके मिला यहाँ पर देखिए यहाँ पर आजयनात मंदिर है और यह जगह है संगम इस्थल दोनों नदी का आजय नदी और डढ़वा नदी का तो कल जो है बहुत ज्यादा बाढ़ था यहाँ पर क्या कुछ था कल वो तो मैं नहीं दिखा पाऊंगा लेकिन हाँ यह चीज में आपक को इस प्रकार का जो है यहाँ पर वीडियो मिलता रहे और वीडियो पूरा देखिए देखने के बाद अगर अच्छा लगे तो एक लाई जरूर कर दीजिए अभी देखिए इतना पानी है नदी में आपको आवाज भी थोड़ा-थोड़ा सुनाई दे रहा होगा यह नज पर मिला है यह तो मैंने आपको पहले ही बताया और एक चीज में आपको दिखा रहा हो देखिए खेत में जो उपर तक पानी है और जो उपर में आपको जार सब थोड़ा मूर्जाय वह नजर आ रहा होगा वहां तक कल पानी चड़ गया था और जिस कारण से देखिए अभ आपको ऊपर में आपको टापू जैसा नजर आ रहा हो यहांपर पहले घास वाज आ था सब बहा के ले गया तो यह देखिए यह आज का नजारा कल तो बहुत ज्यादा पानी था कल में नहीं आ सका था क्योंकि कल मेरा जो है मुबाइल का चार्ज भी खतम हो गया था और बहुत ज्यादा बारिस हो रहा था जिसका रण कल में नहीं आ सका यहां पर और यह रहा गया आगे जो है जैनात मंदिर तिरसे में चली इस तरफ का आपको नजारा दिखाता हूं देखिए ये डढ़वा नदी वहां पर सिधा पानी बहुत कम जा रहा है वहां से देखिए यहां से पानी घूम कर इस प्रकार से इस जगह आके आजए नदी में मिल रहा है और ड़वा नदी का पानी हमेशा कि देवगर का जो भी जल निकासी रहता है नली वगर का सारा कुछ आके डढ़वा नदी में मिलता है जिस कारण से बहुत ज्यादा दूसित पानी आता है या पर देखिए ये पानी और उस पानी में बहुत ज्यादा अंतर होगा थोड़ा सा आगे जाके अगर आपको करके चलिएगा और आगे में आपको लिए चलता हूं सारा कुछ दिखांगार इदर लेके कहतर में यहां से बालू उठा उठा के लेके जा रहा है सब कोई और देखिए मैं जैसे पहले आपको पता रहा था यह पूरा गंदा पानी है और थोड़ा आगे जाईएगा तो आ अभी फाटक बंध है तो पानी कम आ रहा है इसलिए जल्दी से पानी नीचे का जो भी पानी था वो और नीचे चला गया और पानी का लेयर बहुत कम हो गया है और जो डेम बनाया गया उपर के तरफ वो पुनासी डेम है तो अगर आपको उसका भी वीडियो चाहिए पुन सान ही आपको दिखाया और आज अभी भी बाढ़ बहुत जादा है और उपर में जो है पुनासी डेम बांधा गया जिस कारण से जल्दी ही पानी निकल गया मतलब डेम के नीचे का जो पानी आ रहा तो वही पानी अभी चल रहा है और दूर से अगर पानी आता तो बहुत मंदीर है यहां पर अजयनाथ मंदीर चलिए मैं मंदीर का विव आपको दिखाऊंगा पूल से और इस तरफ जो है बहुत जाद संख्या में लोग मचली पकड़ रहा है तो मैं कोशिस करूंगा जो नजजिक में पकड़ रहा है उसका वीडियो दिखाने का जूम करके क्यो मेरा मुबाइल पर है नहीं बस आप लोग प्यार इस प्रकार से चैनल पर बनाई रखिए तो आगे और भी क्वालिटी अच्छा होगा और अच्छा क्वालिटी मैं करने का कोशिस करूंगा तो मैं जूम करके दिखा रहा हूं देखी यह है अजयनाथ मंदिर तो मैंने पकड़ा पकड़ा जा रहा है आपको दिखाने का प्रयास करूंगा है को और बच्चे लोग दोप्लब करहां पर जूम करने से बहुत ज्यादा खट जा रहा है इस कारण से में आप लोगों को नहीं दिखा पा रहा हूं देखिए यहां पर मचली पगड़ा जा रहा देखिए जाल फेंक रहे हैं यह देखिए यह जाल फेंक दिया और मचली खीचेंगे और इधर कई लोग जो है नदी क्रोस करने का कोशिस कर रहे हैं देखिए यहां पर और कल बाढ़ बहुत दूर तक आया था जहां तक आपको पानी दिख रहा वहां तक बाढ़ आया था वह जो जो बिजली का खंभाव अगयरा है उसके नीचे तक जो है कल पानी चला गया था और इधर भी बहुत दूर था जो है पानी गया हुआ था एक अभी जो है दोस्ते यहां पर मिला तो बता रहा था कल आप नहीं आये जो है रेकॉर्ड करने के लिए कल का नजारा बहुत ही सांदार था मैं बताया जो है कल मेरा डाउन हो गया था मुबाइल का बैटरी भी और बहुत ज्य तो यह था आजाई नदी का एक छोटा सा ब्लाग कल तो मैं नहीं आ पाया तो यहां पर जो भी लोग मतलब यहां पर मिल रहते हों बता रहे थे आपको कल वीडियो बनाना चाहिए था कल जो है आज से लगभग चार गुना ज्यादा पानी था आज जो है सुबस ही पानी का इस्तर बहुत कम हो गया अभी तो और भी ज्यादा कम हो चुका है तो चलिए हम लेट से ही आये लेकिन आप लोग के लिए थोड़ा साही सही आपको जो आजाए नदी का मैंने नजारा दिखाया और यहां पर आजाए जड़वा का संगा में आपको दिखाया तो यह ब्लॉग अगर आपको अच्छा लगा हो तो यह लाइक जरूर कर दीजिए का और चैनल पर अगर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए चलिए फिर मिलते हैं आप लोगों से अगले वी देखें यहां पर मचली पगड़ा देखिए जाल फैंक रहा हैं बहले सबमें अठों जिए यह यह जाल फैंक दिया और जो मचली खिचेंगे इधर कई लोग जहां नदी क्रोस करने का कोशिश कर रहा हैं देखिए यहां पर कर बाढ बहुत दूर तक आया था जहां तक आपको पानी दीख रहातलких तक बाढ आया है उसके नीचे तक नीचे तक नहींद पनी चला गया था और इ्दर भी झाल